नमस्कार, मैं डॉक्टर शुभांग अगरवाल, NHS Ortho Robotics, NHS Hospital जलंदर से बहुत सारे लोग हमारे पास आते हैं, पूछते हैं, डॉक्टर साथ मेरा घुटने का अपरेशन हुआ है, तो मुझे किस तरह की चीजों का ध्यान रखना चाहिए, कौन सी एक्सराइस करनी चाहिए, कौन सी नहीं करनी चाहिए तो मैं कुछ चीजें आपको आज बताना चाहूँगा, अगर आपका नी रिप्लेस्मेंट हुआ है, और जब तक टांके नहीं खुलें, तो अपने डॉक्टर की सलाम आने, और जैसे वो बताएं, उसका धीरे धीरे एक्सराइस करें, एट लीस तब तक सेर तो जरूर करें हम अपने पेशन्स को ये बताते हैं सब को कि 40 मिनट की सेर दिन में जरूरी है, चाहे आप उसको एक साथ कर लें, चाहे आप उसको दिन में तीम बार बांट के कर लें, 15 मिनट सुबह, 10 मिनट दुपैर को, 10 मिनट शाम को, ऐसे करके किया जा सकता है, और कुछ सिंपल सी एक अगर बाजू वाली कुरसी मिल जा तो बहुत ही अच्छा, उस पे बैठें, पूरी धास लगाके पीठ को, आप अपनी टांग को जिसका ओपरेशन हुआ है, उपर उठाएं और पंजे को अपनी तरफ को खीचें, और 10 की गिंती करें, एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, स 7, 8, 9, 10, ऐसे 10 की गिंती करें, उसके बाद घुटने को मोडें, धीरे-धीरे उसको पीछे लेके जाएं, जब पीछे ले जाएं, उसके बाद वापिस उपर लेके आएं, फिर लोकें यहां पे पूरा खीच के पंजे को अपनी तरफ लें, और 10 की गिंती फिर से करें, ऐस के उपर डिरेक्टली जो है, गरम पानी का सेक बॉटल से या हीटिंग पैट से नहीं करना, इसके अलावा आप धूप में जा सकते हैं, बिजली के उपकरन का इस्तमाल कर सकते हैं, प्रेस, माइक्रोवेव, किसी चीच से कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आज कल जो नी कोटने का अच्छे से इस्तमाल करें, धन्यवाद.